हेलो फ्रीज्स, वेलकम बैक टू माई चानल, माई नीम इच्छ दन्दिनी और आज मैं बनाने होले विट ये इस्टी सा आलू टीकी के पकोड ये स्प्रिट, आलू टीकी के पकोडे खाने में बहुत ही देश्टी लगते हैं, आप इस रेस्पी को जरू ठाए करेगा, अगर आज मैं डाल दूँगी, पशोरन हम लोग पशोरन अच्छे से चेटक चुका है, आज मैं डाल लूँगी, मिर्च और लैसून हम लोग्य रिख लैसून भुण रहा है, अब हम लोग इसमें आलू डाल देंगे मैंने मीडियम साइज के चार आलू लिये ते आपको अच्छे से इन आलों को बुल लेना है आलू डाल लेंगे बाद हम लोग इसमें डालेंगे नमक श्वादन उशाद उसके बाद हम लोग डालेंगे इसमें हल्दी थोड़ी सी और इसको हम लोगों अच्छे से मिलाके बुल लेना है हम लोगों आलो जितना चाहिए था बुल निया मैंने मैंने इसको करीब एक से तेर्व मिड़ट बुना है यह जिए हम लोग लेंगे बेशन इसमें हम लोग डाल देंगे शौद अनुशाद नमक थोड़ी सी हम्धी डा अच्छा-सा पेश्ट बना लेंगे हम लोगो पानी इसमें धीरे धीरे करके डालना है कि अगर पानी इसमें आप एक यह बार डालोगे तो फिर इसमें गुटलिया आ जाएंगी और पकोड़े अच्छे नहीं बनेंगे तो आपको क्या करना इसमें थोड़ा तोड़ा करके आपको जितना पानी की जोलत लगे आपको इसे पानी रालते रहना है अब देख सकते हो हम लोगा गोल रेडी हो चुका है इसको हम लोगा ज्यादा गोलना है नहीं ज्यादा पतला गोलना है और इसको अच्छे हम लोगा फेट लेना है वेसन को अभी रेडी हो चुका है मेरा देबटर आभी चलते हैं पकोड़े तर हम लोग ऐसे चोटे सालू का मिश्रारल लेंगे असको क्या करना है इसे हतीलियों के मदत से ऐसे गोल कर लेंगे फिर इसको इसको प्रेस कर लेंगे और हम लोगे अलू टिक्की बनके रेडी हो जाएगे लेकर के आपको एक एक अलू उ iemand कि बनाकि रख लेना रहे तो अंब इसको बड़ा बनाना है तो बड़े साइज का बनाना चोटे साइज का बनाना थे Earth लहां अच्छे संग गरं हो चुकी है अब इसमें हम लोग ऐसे बैसन को लेंगे और ऐसे एक टिक है यो अधिफ कर के डाल देंगे गैस का फ्लेम, मीडियम टू हाई रहना चाहिए, अब हम इस पकोड़ों को पलट लेंगे, क्योंकि यह नीचे से हलके सिख चुके हैं, आपको इनको बराबर पलटते रहना है, क्योंकि जो पकोड़े होते हैं, उनको अच्छे से चारो तरब से सुनेरा आउने तक तलना रहत है, तभी वो क्रिस्पी बनते हैं, अब देख सकते हो, हम लोग की आलो के टिकी के पकोड़े, चारो तरब से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, अब इसको हम लोग ऐसे कल्ची को लाके रोक लेंगे, ताकि इसमें से जो एक्स्ट्रा आले निकल जाए, सो फ्रे कर लेंगे कर दिकी मेद देख सकती है रफरे